हेलो फ्रेंड्स घर की सुरक्षा के लिए वैसे तो कई यंत्र होते हैं लेकिन वास्तू के हिसाब से एक यंत्र ऐसा भी है जो आपको घर की सुरक्षा के साथ साथ घर में रहने वाले लोगों की खुशियों की सुरक्षा भी करता है हम बात कर रहे हैं घर में लगाने वाले ताला और चाबी की वास्तु शास्त्र में ताले को लेकर भी कुछ नियम बताए गए हैं जिनको मानने से घर का सामान और खुशियां दोनों ही सुरक्षित रह सकती है वास्तु शास्र के मुताविक पूर्व दिशा को सूरे का इस्थान माना गया है और इस दिशा में तावे का ताला इस्तमाल करना चाहिए इससे चोरी का डर कम रहता है पश्चिम दिशा को शनी का इस्थान माना जाता है इसलिए यहां लोहे का काले रंग का ताला लगाएं बता दें कि उत्तर में पीतल के ताले लगाने से सुरक्षा बढ़ती है लेकिन ध्यान रखें कि इसका रंग हल्का सुनेरा होना चाहिए इसी तरह दुकान या ओफिस पर पांच धातू के भारी ताले जरूर लगाएं ताले के भारी होने से घर की सुरक्षा बढ़ती है और अगर पांच धातू का ताला नहीं मिले तो ताले पर लाल या चेरी रंग चड़ा कर लगा सकते हैं अगर आपका घर या दुकान उत्तर पूर्व मुखी है तो पीले रंग का ताला लगाना चाहिए और अगर पश्चिम पूर्व दिशा में आपका घर या ओफिस है तो लाल या चेरी रंग के ताले लगाएं इसी तरह दक्षिन पश्चिम दिशा में राहू का स्थान होता है इस स्थान पर भूरे रंगा ताला लगाना चाहिए छट पर लगने वाले ताले का रंग नीला होना चाहिए इसी तरह बेस्मेंट में चमकीले रंगा ताला लगाएं और इसकी संख्या दो होनी चाहिए और हाँ घर की मंदिर पर ताला बिल्कुल ना लगाए नहीं तो भगवान आपके घर की सुरक्षा नहीं कर पाएंगे तो ऐसी ही कुछ और मज़ेदार बातों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें पंजाब केसरी का यूट्यूब चैनल कुंडली टीवी बाई बाई फ्रेंड्स